हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे कि tube light के अंदर हम लोग electrical choke का यूज क्यों करते हैं। दोस्तों, जो फ्लोरोसेंट tube light होती है उसके अंदर हम लोग magnetic ballast का यूज क्यों करते हैं, ये क्वेश्चन कई बार इलेक्ट्रिकल इंटरव्यू में पूछा जाता है। तो इसका किस तरीके से प्रॉपर आंसर देना है, क्या फंक्शन होता है choke का, इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। दोस्तों, tube light के कनेक्शन में electrical choke का यूज क्यों किया जाता है वो जानने से पहले हम लोग tube light के Wiring Connection का डायग्राम देख लेते हैं। जैसा कि दोस्तों आप लोग डायग्राम में देख सकते हैं, ये हमारा tube light है, ये हमारा स्टार्टर है, ये electrical choke है और ये फेज एंड न्यूट्रल वायर है। तो हमारा जो फेज वायर होता है वो सबसे पहले जाता है choke में, choke से एक फेज वायर निकलता है हमारे tube light में कनेक्ट होता है, फिर दूसरे टर्मिनल से निकल करके वो स्टार्टर के पास जाता है, स्टार्टर से एक वायर निकल करके रिटर्न tube light में आता है, फिर tube light से एक न्यूट्रल वायर निकल करके न्यूट्रल में कनेक्ट हो जाता है। तो दोस्तों इस प्रकार से tube light का कनेक्शन किया जाता है। मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया है कि tube light का कनेक्शन कैसे किया जाता है, उसके अंदर मैंने प्रैक्टिकली दिखाया भी है कि कैसे हमें tube light का कनेक्शन करना है। तो आप लोगों को अपना नॉलेज इंप्रूव करना होगा तो वो वीडियो देख सकते हैं। दोस्तों tube light के अंदर choke का यूज क्यों किया जाता है वो जानने से पहले हमें जानना होगा कि स्टार्टर का यूज क्यों किया जाता है। tube light के अंदर जो स्टार्टर यूज किया जाता है उसके अंदर एक छोटा सा कैपेसिटर होता है और एक छोटा सा नियॉन बल्ब होता है। दोस्तों जब हम tube light को ऑन करते हैं तो हमारा जो फेज होता है वो choke पे सबसे पहले जाता है, choke से निकलने के बाद वो यहाँ पे आता है, यहाँ से होते हुए वो हमारे स्टार्टर के पास जाता है। सेम इसी प्रकार हमारा जो न्यूट्रल होता है वो यहाँ से होते हुए स्टार्टर के पास आता है। तो जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि स्टार्टर के अंदर एक नियॉन बल्ब होता है, तो नियॉन बल्ब के अक्रॉस 230 वोल्ट आता है। तो नियॉन बल्ब के अक्रॉस जैसे ही 230 वोल्ट आता है, नियॉन बल्ब क्या होता है, ग्लो होता है, मतलब जलता है। जैसा कि दोस्तों आप लोगों ने देखा ही होगा कि जब हम tube light को ऑन करते हैं तो सबसे पहले स्टार्टर का जो बल्ब होता है वो ग्लो होता है, उसके बाद हमारी लाइट चालू होती है। तो दोस्तों अभी तक हम लोगों ने क्या देखा कि मैंने जैसे ही बटन ऑन किया मेरा फेज यहाँ पे आया और न्यूट्रल यहाँ से होते हुए यहाँ पे आया। तो हमारे स्टार्टर के अंदर जो बल्ब है वो ग्लो होगा, जो बल्ब है वो कुछ मिली सेकेंड के लिए ग्लो होगा। ये जो बल्ब होता है इसके अंदर बायोमेटेलिक स्ट्रिप होती है, तो जैसे ही स्टार्टर के अंदर का बल्ब ग्लो होता है वो जो बायोमेटेलिक स्ट्रिप होती है वो धीरे धीरे गर्म होना स्टार्ट हो जाती है, और जैसे ही वो ज़्यादा गर्म हो जाती है वो एक दूसरे को टच कर लेती है। मतलब आप लोग ये जो दो राउंड राउंड देख रहे हो ये एक दूसरे को टच कर लेते हैं। तो इस केस में क्या होगा कि यहाँ से फेज हमारा आ रहा था ऐसे जाते हुए यहाँ पे आ गया, और हमारा न्यूट्रल यहाँ से आ रहा था यहाँ पे आ गया। तो जैसे ये एक दूसरे को टच करेंगे उस कंडीशन में क्या होगा, शॉर्ट सर्किट की कंडीशन क्रिएट होगी। ये चीज मैं आप लोगों को वेवफॉर्म के थ्रू समझाता हूं। दोस्तों जैसा कि आप लोग इस वेवफॉर्म में देख सकते हैं यहाँ पे वीसी लिखा हुआ है, मतलब हमारे कैपेसिटर के अक्रॉस जो वोल्टेज आ रहा है वो ये है, और हमारे जो इंडक्टर से करंट फ्लो हो रहा है वो ये है, और ये टेम्परेचर इंडिकेट कर रहा है हमारे नियॉन बल्ब का। और यहाँ पे मैंने प्रोसीजर लिखा हुआ है कैसे कैसे फॉलो होता है। तो दोस्तों जैसे ही हम लोग स्विच ऑन करते हैं तो हमारा जो बल्ब होता है उसके अक्रॉस कुछ वोल्टेज आता है जो कि 230 वोल्ट है, वो उस बल्ब के अक्रॉस वोल्टेज आया। बल्ब के अक्रॉस जैसे ही वोल्टेज आता है, बल्ब कुछ अमाउंट का करंट कंज्यूम करेगा जो कि करंट हमारे इंडक्टर से फ्लो होते हुए आएगा। और उस टाइम पे दोस्तों हमारा जो टेम्परेचर है वो बल्ब का धीरे धीरे बढ़ता रहेगा। ये चीजें दोस्तों कुछ मिली सेकेंड के लिए होती हैं। दोस्तों कैपेसिटर के अंदर जो बल्ब है उसका टेम्परेचर धीरे धीरे बढ़ रहा है, तो जैसे ही एक पॉइंट आता है कि जब वो बायोमेटेलिक स्ट्रिप एक दूसरे को टच कर लेती है, क्या होता है कि हमारा जो बल्ब है वो शॉर्ट सर्किट जैसा एक्ट करता है। शॉर्ट सर्किट होने की वजह से उसके अक्रॉस का जो वोल्टेज है वो जीरो हो जाता है। बट शॉर्ट सर्किट होने की वजह से क्या होता है कि हमारा जो करंट है वो बहुत ज़्यादा अमाउंट का फ्लो होता है। तो ये जो ज़्यादा अमाउंट का करंट फ्लो हो रहा है यहीं पे काम आता है दोस्तों हमारा choke. choke के दोस्तों टोटल तीन फंक्शन होते हैं। तो उसका पहला फंक्शन है कि जब भी हमारा ये शॉर्ट सर्किट होता है तो उस केस में हमारा choke ज़्यादा अमाउंट का करंट फ्लो ना होने दे। choke मतलब क्या हो गया दोस्तों, वो एक इंडक्टर है। इंडक्टर मतलब हमारी कॉइल जो होती है, मतलब वायर जो होता है, उसको बहुत सारा गोल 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 लपेट दिया जाए तो वो कॉइल बन जाती है। तो वैसा ही कॉइल होता है choke के अंदर, जिसको हम लोग इंडक्टर बोलते हैं। तो हमारे इंडक्टर की प्रॉपर्टी क्या होती है कि वो सडन चेंज ऑफ करंट को फ्लो नहीं होने देता। मतलब करंट को तो फ्लो होने देगा, लेकिन तुरंत जो चेंज होता है करंट फटाक करके, उसको वो फ्लो नहीं होने देता जल्दी। तो सेम इस केस में भी हमारा जब शॉर्ट सर्किट होता है तो करंट बहुत बढ़ता है, लेकिन इंडक्टर होने की वजह से वो इतना ज़्यादा बढ़ने नहीं देता। वहीं अगर यहाँ पे इंडक्टर नहीं होता तो वो इतना ज़्यादा बढ़ जाता और हमारी एमसीबी को वो ट्रिप कर देता जो घर में लगी है। बट इंडक्टर होने की वजह से, मतलब हमारा choke होने की वजह से वो करंट को इतना ज़्यादा बढ़ने नहीं देता। तो choke का पहला फंक्शन क्या है दोस्तों, कि जब शॉर्ट सर्किट होता है स्टार्टर के अंदर तो वो करंट को ज़्यादा बढ़ने नहीं देता है। लेकिन दोस्तों हमारे स्टार्टर के अंदर जो कॉन्टैक्ट टच हुए थे, जिसकी वजह से शॉर्ट सर्किट हुआ, वोल्टेज जीरो होने की वजह से उसका टेम्परेचर धीरे धीरे कम होने लगता है। स्टार्टर के अंदर जो बल्ब है उसमें एक ऐसा टाइम आता है कि हमारा जो टेम्परेचर है वो इतना कम हो जाता है कि जो बायोमेटेलिक स्ट्रिप है वो अपने वापस ओरिजिनल पोजीशन पे आ जाती है। मतलब जो शॉर्ट सर्किट हुआ था, दोनों एक दूसरे टच हुए थे, वो वापस अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे आ जाते हैं और वापस शॉर्ट सर्किट जो हुआ था, टच हुआ था, वो खुल जाता है। तो जैसे ही वो खुलता है उस कंडीशन में क्या होता है कि हमारा जो इंडक्टेंस है, मतलब हमारा जो choke है, यहाँ पे बहुत हाई अमाउंट का करंट पहले फ्लो हो रहा था, लेकिन अचानक जैसे ही खुला लो अमाउंट का करंट फ्लो होगा, उसकी वजह से क्या होता है कि वोल्टेज अचानक बहुत ज़्यादा बढ़ता है। तो जैसा कि आप लोग वेवफॉर्म में भी देख सकते हैं, हमारा वोल्टेज बढ़ जाता है। ये जो वोल्टेज इतना हाई हुआ है ये choke के वजह से ही होता है। ये हाई वोल्टेज होना भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमारी जो tube light होती है उसके अंदर आर्गोन गैस का यूज किया जाता है। तो जैसे ही हाई वोल्टेज होता है, हमारी जो tube light के अंदर आर्गोन गैस है वो आयोनाइज्ड हो जाती है। आयोनाइज्ड हो जाने की वजह से वो जो गैस है वो as a short circuit work करती है, मतलब एज अ कंडक्टर वर्क करती है। दोस्तों हमारे tube light के अंदर का जो आर्गोन गैस है जब वो आयोनाइज्ड हो जाता है तो हमारा सर्किट कैसे कंप्लीट होता है, यहाँ से फेज आ रहा है choke से होते हुए यहाँ से जाता है और यहाँ से होते हुए न्यूट्रल से रिटर्न आ जाता है। तो इस प्रकार से सर्किट कंप्लीट होता है। तो दूसरा फंक्शन क्या हो गया दोस्तों choke का, कि वो हाई वोल्टेज क्रिएट करता है जिससे कि आर्गोन गैस आयोनाइज्ड हो जाए। अब दोस्तों हम लोग देख लेते हैं कि थर्ड फंक्शन क्या होता है choke का। हाई वोल्टेज क्रिएट होने के बाद वोल्टेज धीरे धीरे डाउन होता है, बट choke जो है वो वोल्टेज को एंड करंट को इतना मेंटेन करके रखता है कि हमारी जो आर्गोन गैस है वो कंटिन्यू आयोनाइज्ड रहे। आर्गोन गैस आयोनाइज्ड रहेगी तो ही हमारी tube light ऑन रह पाएगी। दोस्तों tube light में हम लोग choke का यूज क्यों करते हैं? पहला जो मैंने बताया कि जब भी शॉर्ट सर्किट होता है तो वो ज़्यादा अमाउंट का करंट ना हो जाए, उसको लिमिट करने के लिए हम लोग choke का यूज़ करते हैं। दूसरा फंक्शन क्या होता है कि जब शॉर्ट सर्किट होने के बाद वापस नॉर्मल कंडीशन में आए तो उस कंडीशन में वोल्टेज हाई क्रिएट करने के लिए हमारा choke का यूज होता है। और जो थर्ड फंक्शन है कि हाई वोल्टेज होने के बाद वोल्टेज को एंड करंट को मेंटेन करके रखे कि जिससे लाइट कंटिन्यू ऑन रहे। तो दोस्तों ये तीन फंक्शन होते हैं, इसी के लिए choke का यूज किया जाता है tube light के अंदर। दोस्तों आप लोगों के मन में क्वेश्चन आ रहा होगा कि tube light ऑन कर देने के बाद जब tube light हमारी ऑन हो गई उसके बाद हम स्टार्टर को निकाल देते हैं तो भी हमारी सर्किट कैसे कंप्लीट होती रहती है। इस चीज को जानने के लिए मैंने डीपली वीडियो बनाया हुआ है कि फ्लोरोसेंट tube light कैसे work करती है और स्टार्टर कैसे work करता है, तो आप लोग ये वीडियो देख सकते हैं और अपना नॉलेज इंप्रूव कर सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही देखेंगे। Thank you for watching. आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी प्लीज मुझे लाइक करके एंड कमेंट करके जरूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।